तो मैं पिपिन कुमार आपका Agriculture Study बीके में स्वागत है हम इस वीडियो में बात करेंगे यूपी कैटेक और बी एच्यू और आइसी आर में जो बीएसी इंट्रेंस जो एग्जाम में एगरोनुमी से क्वेस्टन पूछा जाते हैं उनकी बात करेंगे जिसमें कि हमने सो और वीडियो में हमने करा दिया है अगरोनुमी की तो हमारी जो यह Most Important वीडियो है और वीडियो सुरू करने से पहले जो हमारे चैनल पर नहीं है वो चैनलों को सक्साय जरू कर ले वो बैल आइकन को उनकर ले तो बात करते हैं प्रिशन नंबर 101 की प्रिशन नंबर 101 है कि भ आदिक चीनी उत्पादन वारा राज्यगुंसा महाराष्ट अप्रस्टN C सही है इसका और जो बत्तर प्रदेशिंस में सबसे ज़्य् 살아 gaining जो उत्पादन किया ता हो कहां पर किया ता वो मेरत में किया था मेरतमे सबसे ज़्ञाद time इफ्ट अपद नमीरतम अप बात करते हैं परसे नंबर 102 ऑसो 202 की गंडे की आदसाली फसल की बुवाई की का समय क्या अभ्वाई को हसे क्या जो गंडे की ओती घुलाई में जुलाई में अदसाली गंडे की गो जो इसे प्रियों किया था तो सब्सक्राइब है इसे भी प्रियों की तक сторон के लिए अबर को मीerk किया और योग तक लिए प्रु़इंसिकल्डिंगे उपष्ट शूही साल बात करते हैं परिशन नंबर 104 की 104 है कि बीज लुप्त बीमारे के नियनतन के लिए गन्य को बहुने से पूर उक्चार्ट करना चाहिए जो बीज लुप्त हो जाता उसकी बीमारी के नियनतन के लिए किसका प्रियोग करना चाहिए तो उसके लिए एग लोल का प्रियोग करना चाहिए एग लोल का उसके अगर बुवाई करती समय उसकी जड़ में डाल देना चाहिए जिससे की जो बीज लुपत हो जारें वो वो बीमारी खतम हो जाएगी इससे तो प्रसन नम्बर सह सही है इसका बात करते हैं प्रसन नम्बर 105 105 है कि गन्ये के टुकड़े को गर्म पानी में उपचारित करते हैं क्यों मतला अगर गन्ये जब वोते हैं उस समय जब गन्ये को गर्म पानी में उपचारित करके वोते हैं तो क्यों वोते हैं उसका कारण क्या है उसका कारण जो है यह बीज जन जनित रोगों की नियंतित करता है जो जन कंदवाली फसलें कोन से भारत तो वह आलू उपस्वन बैसे ये कंदवाली बात करते हैं 107 107 कि लिए संभूचे आलू का आकार होता जब वह आलू की बुवाई की जाती तो उसके जो आलू का कार होता वह कितना होता डाय सेंटिमेटर का होता जिसे सब्सक्राइब करते हैं कि आलू की पिर्थी हेक्टर कितनी होती है तो इसमें बतानी कि आलू की जो बीजदर होती है वो कितनी होती है तो 20 से 25 कुनटल प्रती एक्टेर होती ही आलू की बैसे यह इसका बात करते हैं 109 109 है आलू में कार्वो हाइडर इस्टार्च का प्रतिस्ट मातर जो आलू में स्टार्च होती है उसकी जो कार्वो हाइडर जिसे कार्व हाइडर गोलते हैं उसकी कितने प्रतिस्ट मातर कि अधिक्तम आलू उत्वाधन राज्य कौन सा ज़िए सब्से ज्यादा आलू उत्वाधन कह जाता वो कौन सा है तो सबसे ज्यादा गाट कहता उत्तर पृत्तर प्रिदेश में आलू को हुआ पॉसन नुंबर बैं और यह कोसे बुच्छ जाय का इंपोड़न इसमा पूछ कि बार्ज होता कितना होता 25 से 30 ग्रम होता बहरा आलू को अपसर नम्बर बे बात करते हैं पर सथ 122 कि 112 है कि चिप सोुना फुष्ट है वह प्रश्थ है इंजना कैसी है वो तो वो आलू की है चिप सो नलो जो आलू की प्रश्थ है इस नम्बर से हैं और पूछ अध़के कि पढ़ जाती है तो वो भीieht कि आलू कीए अलू में जो पढने क reach नौब उपने कि रिट आलू के होती है तो उसके लिए और कितली क्या अवस्तों हूती है 27- 20 सेंटीरिय ताप मान के उपसेंग नमबर से इसका बात करते हैं प्रशन अमबर 114 114 है कि संकरधान की खेती का सरवधिक परचलन है कहा पर है सबसे ज़्यादा संकरधान की खेती का तो कहां पर своя ज़्यादा वह चीन में उपस्छन अम७र से से यह इसका बात करते हैं पर रशीन 1611रीं कि मिट्टी चलाना संबंदित है मिट्टी चलाई जाती कि पर चलाई जातों पर practitioners नहीं चला है अलुव पर उप्सूबर बंप यह सोलने सपटेहसे ही है इसका बात करते हैं परशेन Fukos ऑप्स्टकारी प्राइब्सका शेट नुंबर 8 118 ये कि लाइनिगरी सब्सें संब्सक्राइब इता है चया किस वल्न की आपकर तरही बहुत में भीषा कवा सब ciao आतने किस्टकारी तरहीं बात जो आ़ो में सिचाइब की लिए तो Chop? वस्ता कूंसी रहती है उसमें तो कंद बनते समय। सबसे क्रांतिकारी का वस्ता रहती हयती हैं। IX बात करते हैं vale 120 خिले जो भारत में कितने किरसी जलबायों 20 रहें न्मबब बात करती हैं किसी वाइव होता है किससे फिर्भावी होता वा sowoo किलोरीन से प्रिभावी तो बात करते हैं पर से नंबर एक सो 222 से तंबाकु जो तंबाकु है वो किस कुल से संबन देता है तंबाकु है सले ने स्कुल से बाट करते हैं पर से नंबर 123 कि डिस्पटरीन किस वासल से संबन देता है तमबाकु से संबन देता है और बीडियो को अंति तक जरूर दए har बागे और important question हो पूछा जाया तो वीडियो को अंतितक जरूर देखें और वही जिसने वीडियो को लाइक नहीं क्या वीडियो को लाइक जरूर करते पहले क्या भूल जाते हैं तो बात करते हैं 124 24 की सुरी 125 की सीर army की स्फसल से संबंदी तो सीर्ष कर्तन की सु पसल सींबन देता है तंबाकु से संबं देता है भूसे संबंदीते हैं efficient नूबर 12 the 25 जो fine killing किस फास सांब लिता है मैं किसी कि यह फासर में कि जाती तमबाइकुञिक प्रिशन कि तरहैं 226 कि एक हेक्टेर के लिए एक वटे यह Tá olive case दॉता है याते ही फिर्चनमब एक fiance कि एक सो सताइज से कि जो निकोटियाना तेवाट कंप प्रशाती के लाचा तुम प्रितिस्ध भागता तो कितने प्रितिस आतो है नवाजी प्रितिसद भागता अप सनुम्बर से बात करते हैं नंबर 148 123 की Algernya is які अनदी गुराई एक संथ्य पेडाय बदती है जो अन्दी गुणाई है वह एक संती जो अनकरoft पोटा है अनदी और Israelites किसम ओति अन्दी गण्यां तो निज बैवनी तो नदी गुणाई किर नोती फिर्ट में तो गन्य में जो कपास के लिए घर्भूच के लिए तंबाplain के लिए यह गन्मा गया थी तो है तो यह गन्ना में होती है अन्दीुणाई कि इसी सही बात ही पाए जाती है तो किसमे पाई जाती है भार शीन में जो राइबो जीं स्वाइब 2 इस पेखिए बए जाता है वाम साइता है दुछ वह घूपेंगे मतों मोहिन किसकी है? मून की परजाती है अपसन मर से बात करते हैes 31 एकसर喜欢 को बर्सिंग के बीच का उपचार करते हैं पोध मिटी रही द्धिम में उगाने की बिदी को क्या कहते हैं जो दहान की पोध जो तियार क्याती है मिट्टी में रखका origin कहते हैं उसे डेपोग्ष कियां अबbew साहिए बात करते हैं 133 136 strength का कि युद्न वेसे कौनसा सुमेलित नहीं नहीं है उन्हीं से बताना पर नम्ब से से जह सका बात करते हैं पर से नमब 134 134 जो किस्तात पर रहे तो एक भूमी पर एक बरस में चार फसल इस पिरकार उगाना की बाद में बोई जाने वाले फसल उसके पहले बोई गई फसलों के कटने से पूर्व वो दी जाती है जो फसल की बुभाई की जाती है एक ही एक ही बरस में चार फसलों को उखाएंगे और उनमें से जो बाद में बोई जाएगी उसके लिए पहले बोई गई है और फिर उसे काटने से पूर बो दी जाती है एक फसल तो चार फसल बो दी जाती है उपसिन नमर से से यह इसका बात करते हैं परसे नमर 135 135 कि मूं का बनस्पतिक नाम क्या ह enact obsessive में पूछा जाएगा जरूर जिया तो ऑफ लों के पूछ ले या तालों के पूछ ले या आनाज की फसल अनाजों की पूछले किसी कभी बीगड़ान की नाम पूछ सकता है तो कि मूं का क्या होता है था बिगनस रेडिएटा उप्जन नंबर ब निए इसका बात करते हैं 137 कि भारते किर्षी अनुसंदान परिस्थ कहां इस्तीत है तो भारते किर्षी जो अनुसंदान संस्तान है वो कहां परिस्तीत है वह दिल्ली में इस्तीत है और अनुसंदानों से संबंदित हमने एक वीडियो हमारे चैनल पर यह अपलोड है वह आपको प्लैलिस्ट में लिए उसकी आप वहां से देख सकते हैं मतलब जो महतपूर्ण अनुसंदान केंद्र हैं उनकी वीडियो पूरी है तो उसे देख लें आप बात करते हैं परिस्त होती है तो उसके लिए होती है 100He में 120 मॉपस नंबर भी सही है इसका बात गरते हैं 149 ं CC कि हमें many Caleb K प्याज्ण ऊर्चाहरी में रदलख किया होता साथ से अधिक होता और कि उदासीन जो होती है वो कितने परγα्ती है वो होती है। उप्सिन नम्बर इसék निये सबस्द्रलच को सबसे या उसमीदे सबस्देद तो से से चाहिके बात करते हैं ९। । अप्सा सेह सेहे इसका। बात करते हैं, फिरसन नमब्र sias indirectly कि मरद्धा पाई जाने वाले मूलख क्नीश क्या है, गया हैं तो वहूँ हैं।RDs, oxen number six नमब्र siasah यह. डी I version 7 बात करते हैं से 143 की लवडे मूर्दां में बिल्ययम योग यह जय सोडियं होता है उसका जो कि लवडे मॉर्द्ध विंए αλλά्ग्यướcый िम योग टा कि ल सविज्व होता है तो वह जो होता है वह छोता है 15 पंद्रिय से कम होता is नमबर से बात करते हैं पर सब्सक्राइब करते हैं प्य हैंब कि अतर करते हैं मित्त क्टी पाई मिट्टी पाई जाती है जलोर मिट्टी पॉठाइब के लिए 405 145 यह कि खेती के लिए उप्योग तो पीएच मान होना चाहिए मतलब जो खेती की जाती है उसके लिए पीएच मान जो होना चाहिए वो कितना होना चाहिए तो उसके लिए साड़े चॉसे साथ पी-यच मान होने सब्सं नंबर से है। बात करते हैं। पिरंचलंबर pastoropand तो तो वह करता है। यूदousse करता है। बात करते हैं। संचार सब्सक्राइब कि जलतान ख़ुसें कह सनुविचे में तरह चौनते हैं। 181 heart olmasıいます 65% सिल्ट वाली मृद्धा क्या कहलाती है जिसमें 65% तक सिल्ट की मात्रा पाई जाती है उस मृद्धा को क्या कहते हैं तो उसे कहते हैं चिक्नी दो मट कहते हैं उपसन नमबर से बात करते हैं 148 148 है कि जो चिक्नी मिट्टी के कणों का ब्यास होता है चिकनी मिट्टी के जो कोणों का ब्यास होता है कितना होता है 0.002 मीमी से कम होता है बात करते हैं पर चिकनी मिट्टी के जो चिकनी मिट्टी होती है उसका ब्यास कितना होता है तो 0.002 मीमी से कम होता है यह एक्जाम में पूछा जाता है इसे दियान से देखें एक बार और important question है तो बात करते हैं Pihadist No. 1994 कि मृद्दय कोंडों की ब्याक्खा को कहते हैं मृद्दय कोंडों की ब्याक्खा उते हैं उससे क्या कहते हैं तो उसे कहते हैं म्रध्द्द संझ संजन कहते हैं एक सय सही सही सेआ बात करते हैं पर सेमस्ट 151 650 है कि मिर्द्ध सनरचना संबन दित है Maret yes I am a जो हो किसे संबन दिता है म्रेद्ध के काणों के बिनास से संबन दिता एक सब्सक्राइब से बात करते हैं patient number 151 155 कि सामाने टैंहों का निर्पेक फिस गहनत जिसे लिए देश्ट माना जाता कितपनी संसंजंजन 2.6 पाइस का इस जोफ मतीम संसंजं भाया साइस नंबर libertad बात करते हैं प्रिशन नमबर 153, 153 है कि पोधों की ब्रद्धी और विकास के लिए उप्युक्त म्रद्धा सरनलचना है जो पोधे जो होते हैं उनकी ब्रद्धी और विकास के लिए कौन सी सरनलचना उप्युक्त रहती है तो वो रहती है इनके लिए कंडी कायम नमब्स नमब्स सई चैनल िसका बात करते हैं प्रस्चा मम्स 174 मेरे कि डालू खेत? जुताई करनी चाहिए जो डालू खेत होता उसमें जुताई कैसी करनी चाहिए तो उसमें जुताई करनी चाहिए ढ़ाल के विप्रित दिसामे करनी चाहिए कि समोच मेड बंदी उप्य। 54 कि परसे नमबर 156 है कि जो भूछाणरोदी फसल है वो किसकी है भूछाणरोदी फसल किसकी है तो व string से O W kindness नमबर बै बात करते हैं 157 आमले भूमी को सुदानने के लिए किस का प्रियोग शयाता किसका चूने का प्रियोग शयाता थे चून उपर हमने पढ़ा दिया है विवाइस हो जाया गए तो छारी में रद्दाओ के लिए जिपसम का और हमने में रद्दाओ का चूना का प्रियोग के रहता है तो इसका उप्शन नंबर दैस ही है बात करते हैं प्रिशन नंबर 158 है कि कंपोश्ट में नत्रजन पाई जाती है लग कंपोश्ट होता है उसमें नत्रजन की जो पाई जाती है वह कितने पृतिजर पाये जाती है वो पाई जाती है सीरड़ का 203 क de Somos 169 169 कि पोटास का प्रियोग बढ़ाता जो पोटास होती है उसका प्रियोग करने से किस चीज़ में बिरद्धी होती है तो पोटास की जो मात्रा बढ़ा ही जाती है तो उससे जो होती है पोधो में जो रोग प्रिति रोधक छमता होती है वो कम हो जाती है उसका बात करते हैं परसन नमर एक सो साथ की, एक सो साथ है कि जो 40 किलोग्राम डी एपी, डी एपी से कितने फास परस की पूर्थी होती है, 400 जो किलोग्राम होता है डी एपी, उससे फास परस की मातर कितनी प्राप्त होती है, तो उससे प्राप्त होती है उससे प्राप्त होती है 184 किलोग्राम बात करते हैं प्रिशन नमर 161 की 200 किलोग्राम डाई अमोनिय सल्पेड से कितने नाइटरोजन की पूर्टी होती है तो 200 किलोग्राम से बात करने मिकित्ल नमर 162 निमें कित्में से कौन सा प्रात्मिक पूर्टन तत्व है उसे क्यों सपाझन तत्व होता है य बात करते हैं उन्हों के पोदों के अवसक तत्व मों कितने अवसक होते हैं इसका बात करते हैं प्रश्न पूछा नहीं है इसमें पूछा नहीं है तो वो जो है वो है गंदक पोशक तत्व नहीं है उपसे नमबर दे बात करते हैं पूछ नमबर 166 166 है कि जो सिंगर सूपर फास्पेस्ट में जो सिंगल फास्पर जो होता है उस PB मात्र कितने पूछ तो तो यहां सब्सक्राइब सब्सक्राइब वह कौन सी फसल है तो वह हरीखात के लिए जुआर प्रियोग नहीं की जाती है नहीं नहीं जाते हैं जो पोधे द्वारा नाइट्रोजन ली जाती है इसलिए वह किसके जरीस किसी तरह की से लियाती नाइट्रोजन अधिकतर पौधे जो लेते हैं नाइट्रोजन को जो नाइट्र के रूप सब्सक्राइबिटे कि यूरिया यूरिया बात करने इक सब्सक्राइब में नायटरोजन पाहे जाती है तो यूरिया नियूरिया जी और रूप में पाहे किसान खाज जिसे सी ए एन में नाइट्रोजन प्रतिस्र मात्र कितनी होती है तो इसमें कितनी होती है 25% तक पाई जाती है इसमें मात्र सी एन गी हम बात करते हैं पर्पोदों नाइट्रोजन किस रूप में रहते हैं तो प्रोटीन के रूप में इस्तित रहते हैं उपस्तित रहते हैं पर्पोदों इसका करते हैं प्रिटेंस फान ते इसके बात करते हैं से नील हरित इलगी नाइड्रोजन इस्तिकर्ण करती है जो इस्तिकर्ण करते हैं नीचे की परत होती है उसमें पाने भरते ही रहते हैं तो इसमें नीचे की परत में एंगा हरे हरे शहाल जम्याते हैं जिने नीजर वह चैसे लिए और तो अपसे नमबर बैसे यहां बात करते हैं कि पोधों की जड़ों के विकास के लिए आवसक है जो पोधों की जड़ों के लिए विकास के लिए चाहिए वो चाहिए फासपुरुस की मात्रस आई है उपसे नमब बैसे इसका बात करते हैं परेसंपनर 177 एक सबसे अधिक नाइज्टोचन फिरती एक्ट्रस संप्ट सबसे ज़्यादा पाई जाती है तो यह से जी में पाई जाती है नाइट्रोजन पृति आक्टस इस ताफ़ित करने की तो बैस यह इसका बात करते हैं कि सामान्न थामे नतलं जो पृतिसरत होती वह कितने पृतिसरत होती है मिरतौन की तरय। तो कि दान के पोधे नतरजन किस रूप में लेना परसंद करते हैं तो किस रूप में नाइट्रिजन को लेना परसंद करते हैं तो किस रूप में तो वह लेना परसंद करते हैं अमोनी के रूप में A9 Ins3 नहीं तोरी एनेज Network प्लस के रूप में रहातमक के रूप में बात mister कि बात करते हैं पर से 181 का का प्रियोग करने पर फिरवाब होता है तो आमोनियो सल्फएट का प्रियोग करने पर पिरवाब होता है करते हैं तो इस पर प्रवापरता किसका पर्ता हम्हेट है अमले मित्टी होने लग जाती है इस से अब बातMarty नंबर 182 एक of 82 है कि जये अब रख है जो यह जो है नीर हश्य वाल भी है और रेख़् नबर 188 यह दो एकहलत में करूंड में और 186 में आतन चादारosph unfortunately कितने प्रतिसफट होती है तो आयतन के आधारपर जो भूबिविमें प्रतिसका वैनके प्रतिसफट मातर होती है वो होती है 5% ऑप्सनHello 26 बात करते हैं प्रतिसननम्बर 184 184 है कि दलहेनी फसलों में बीज उपचार किया जाता प्सलों होती है जहरी लाऊ जाता इजएा क्योंस बहुत हैं अग्साम में पूछा जा सकता कि जो हरा आलो होता है किसके नेशी को करण जाता चॉत जार लॉटέρ। आप पिसने मदेरा ही और चॉची सेकिने कंदे रहे हैं एक तरह फसल दे रखाइं ग। उसे तब किसम दे रखी तो इसमें आपको मिला लिए तो इसमें चने की जो किसम है वो कौन सी है वो है उपासा और अरहर की कौन सी है वो है अब रोधी तो अरहर की कौन सी है इसमें अब रोधी चना की कौन सी हो गई चना की हो गई ने सोरी ऐसे नहीं है यह थोड़ी गल्ट तो इसमें जो चना की जो है वो है अवरोधि किस्म चने की औरेर की कौन सी है वो पासा 120 अब दान की कौन सी है दान की जो परजाती है वो है दान की परजाती विए रतना और जोगी परजाती है गीतानजली तो ओप्सन नमबर इस में कौन सा देख लो उसे तो इसका जो उप्सन नमबर है वो है बैं तीसरे का तीसरा मतलब है इधर वो खंडे दे रखें और इधर उप्सन दे रखें तो उप्सन नमबर बैस ही है इसका बात करते है प्रिशन नमबर 187 187 है कि एग्रोजोल कल्चर का प्रियोग किस फसल में करते हैं जो एग्रोजोल कल्चर होता उसका प्रियोग किस फसल में किया था तो उप्रोग सभी में किया था मक्का में भी जौर में भी और धान में भी इन सभी फसलों में प्रियोग किया था एजो कल्चर का बात करते हैं ना रायबो जल्टेक्स करना सर्वुदिक अच्छा रहता अप्सिन नंबर बैस नमबर 119 119 सिये चिए आमेरिकन सोसाइटि आफ एगृनोमी की स्थापना मेहत्पूल करे सने के एगरोनमी जो अमेरिकन सोसाइटी ओफ डूमी इसकी स्तापना कव हुई थी तो इसकी स्तापने हुई थी उन्नेट सो आट इस भी में और से सजी इसका बात करते हैं 190 190 कि खरीब की फसल पक कर त्यार हो जाती है तो खरीब की फसल जो कौन से महीने पक कर त्यार हो जाती है तो अक्टूबर नवंबर में त्यार हो जाती है यह बात करते हैं प्रिशन नंबर 1191 कि जड़ पर ग्रंथिया किस फसल में पाई जाती है जो जड़ में जो ग्रंथिया पाई जाती है वो किस फसल में पाई जाती है तो वो पाई जाती है उर्द में भी पाई जाती है मुंग में भी अरहर में भी उप्सन नंबर दैस है इसका उप्रुक सभी फसलों में पाई तो वह फसल होती है जो भी होती है कहपास भी और धानवी तो उप्सवन नंबर डैसे इसका बात करते है पवरस्य नंबर 19.319 कीरेश का जिसे लोटाया ये फसल है यह कुन इसे कितने वर्ची है यह आख़ओ वर्ची यह बहुंब्रस की तो रिज का जो यह है यह है היא क्रेंट बहुंग श्य फसले ऑक्रेंब करते हैं इक सुछोरानुम्मैं कि घास kiennent में हैं तो घास को लाता है पूएसी उसमें कौन कौन सी फसले हैं तो 194 में जो है वो धाना भी आती है पूएसी में गेह भी आती है गन्ना भी आता तो अब्रोग्त सभी है इसमें आपको आदे बात करते हैं 195 एकसी 25 जनना प्यूड़ी लोवया फसल चक्र किरें करें और समय झारे एक रिर्ष जन्म, आइन परस्ट फसरण करें का उपसाना जैसी को बात करते हैं परस्टन नम्ड्रेंब 156 जी पे पूसा बिसेस deep 28 किया में पिरजाती किसी की है तो यह पिरजाती जो है गैंओं की भीज बर्दन जो बिस्तापन दूरी रख्याती है वो रखी जाती है इसके लिए तीन मीटर की दूरी रखी जाती है पुरसन नमबर एं बात करते हैं पुरसन नमबर 198 198 है की थोड़ा जूम कर लेते हैं तो 198 दो पानी उपलब्द होने पर गयाओं की सिचाई करनी चाहिए तो गयाओं की सिचाई जो करनी चाहिए दो पानी अगर प्राप्त हो रहे हैं तो उसे जो की जाती है तो उसके लिए जो की जाती है ताजे ताजे जो ताजे अवस्था तता दूद अवस्था में कर देनी चाहिए जिसे क्राउन जड़ कहते हैं सब्सक्राइब करते हैं इसका बात करते हैं 199 199 कि सिकर जड़ का ताज मूल अत्वा सी आई आर पर गेंगों में से चाहिने करने पर हानी होती है तो किसकी हानी होती है तो वह होती है इस्थानी जड़ों का बिकास नहीं हो पाता सही बात है कलों की संक्या कम हो जाती है सही है और कल्ले आगे पीछे निकलाते हैं सही है तो प्रोक्त सभी यह हानी होती है सिकर जलता तो ताज मूल अबस्ता पर गेंगों में से चाहिन ने करने पर यह हानी आप सामने आ जाती है option number 10 सही है इसका बात करते है person number 200 की 200 है कि गयों की बोनी जाती में दाने एवं मूसे का अनुपात कितना होता है तो कितना होता वो होता एक अनुपात 1.25 option number A सही है अगर आपको वीडियो पर संद आई हो तो वीडियो को लाइक जरू कर दें और जो हमारे चैनल पर नहीं है वो चैनल को जरूर सक्स्वाइल कर दें और आपको हमारे चैनल पर यूपी कैटेक से related वीडियो भी आपको मिल जाएंगे समय समय पर अपडेट देते रहेंगे और मिलते हैं फिर अगली वीडियो में जब तक के लिए बाए तो जै जवान जै किसाँ